हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। इस वीडियो में हम VR virtual reality के बारे में समझेंगे कि virtual reality क्या होते हैं और ये कैसे काम करता है। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को को Subscribe कर लो और बेल आइकॉन भी दबा दो ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। कहते हैं दुनिया वैसी दिखती है जैसा आपका चश्मा हो। अब तकनीक ने यह चश्मा ही बदल दिया है। Virtual reality हेडसेट्स आपको घर बैठे एक नई दुनिया की सैर करा सकते हैं। Virtual reality का मतलब है असली सा लगने वाला ऐसा अनुभव जो असल में मौजूद नहीं है। Virtual reality कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का एक सिस्टम है जिसके माध्यम से अवास्तविक को वास्तविक में बदलने की क्षमता रखता है। इससे लोगों को एक अलग दुनिया में जाने का अनुभव प्राप्त होता है। Virtual reality से कोई भी व्यक्ति कहीं भी और कभी भी एक काल्पनिक दुनिया का अनुभव हो सकता है। इसके माध्यम से यूजर ये अनुभव करते हैं कि वह उस काल्पनिक दुनिया का हिस्सा है और वस्तुओं को अपने तरीके से हेरफेर कर उसे नेविगेट करने की योग्यता रख सकता है। दरअसल virtual reality का प्रयोग आमतौर पर 3D animation, visual studio multimedia आदि संबंधी एप्लीकेशंस के लिए प्रयोग किया जाता है। कंप्यूटर के माध्यम से जनरेट की गई इस दुनिया में हम स्वयं के होने का अनुभव करते हैं, जैसे कि बचपन में खेली गई वीडियो गेम्स में लीन हो जाते थे। उसी प्रकार इसमें समाहित हो जाते हैं। Virtual reality में झूठ भी हकीकत लगता है। उदाहरण रूप से जब हम कोई मूवी देखने जाते हैं तो कई बार मूवी में घटित हो रही परिस्थितियां हमें सच लगने लगती, लेकिन वह सब काल्पनिक होता है। उसी प्रकार से virtual reality को संक्षिप्त रूप से इसी प्रकार परिभाषित कर सकते हैं। इस संकल्पना ही ऐसी है कि उसमें प्रतिक्रिया काल्पनिक होने के बावजूद भी वास्तविकता का एहसास करवाती है। उदाहरण के लिए, अगर आप जानना चाहते हैं कि सियाचिन का नॉर्थ पोल कैसा दिखता होगा, तो इसका एक तरीका पारंपरिक टीवी स्क्रीन है जो आपको वहां की तस्वीर दिखा सकती है। Virtual reality का उपयोग करने वाले व्यक्ति कृत्रिम दुनिया के चारों ओर देखने, उसमें घूमने और आभासी सुविधाओं या वस्तुओं के साथ बातचीत करने में सक्षम है।
अब हम समझेंगे कि VR कैसे काम करता है और तो इसके कुछ फैक्ट्स है। One, VR headset virtual reality का अनुभव करने के लिए उपयोग किया जाने वाला प्राइमरी हार्डवेयर है। इसमें आमतौर पर हर एक आंख के लिए एक उच्च रिजोल्यूशन डिस्प्ले होता है और इसे सिर पर पहना जाता है। ये डिस्प्ले OLED या LCD स्क्रीन हो सकते हैं। headset यूजर के सिर की एक्टिविटी को ट्रैक करता है और 360 डिग्री इमर्सिव फील देने के लिए वास्तविक समय में सीन को एडजस्ट करता है। Two, VR headset tracking sensor और कैमरों से लैस हैं। बाहरी ट्रैकिंग सिस्टम जैसे लाइट हाउस या कैमरे का इस्तेमाल यूजर के सिर और शरीर की गतिविधियों पर सटीक निगरानी रखने के लिए भी किया जा सकता है। यह वास्तविक दुनिया और आभासी वातावरण के बीच एक सीमलेस ट्रांजिशन को अलाउ करता है। थ्री, VR दुनिया के साथ बातचीत करने के लिए यूजर अक्सर सेंसर से लैस हैंडहेल्ड कंट्रोलर या दस्ताने का उपयोग करते हैं। ये डिवाइस यूजर्स को वस्तुओं में हेरफेर करने, वर्चुअल स्पेस के भीतर नेविगेट करने और पर्यावरण के साथ बातचीत करने की अनुमति देते हैं। फोर, VR अनुभव आमतौर पर उच्च प्रदर्शन वाले कंप्यूटर या गेमिंग कंसोल द्वारा संचालित होते हैं। ये उपकरण इमर्सिव वातावरण बनाने के लिए वास्तविक समय में जटिल तीन ग्राफिक्स प्रस्तुत करते हैं। कुछ स्टैंडअलोन VR headset की अपनी एंडलेस कंप्यूटिंग शक्ति होती है। फाइव, VR एप्लीकेशन और सामग्री गेम और सिमुलेशन से लेकर लर्निंग और ट्रेनिंग कार्यक्रमों तक होती है। VR का उपयोग गेमिंग, ट्रेनिंग, सिमुलेशन, वास्तुशिल्प विजुअलाइजेशन, मेडिकल इस्तेमाल और बहुत कुछ के लिए किया जा सकता है। डेवलपर्स विशेष सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट का उपयोग करके ये अनुभव बनाते हैं। सिक्स, रियलिस्टिक साउंडस्केप बनाने के लिए VR अनुभवों में अक्सर तीन ऑडियो शामिल होता है। साउंड सोर्स तीन प्लेस में फिक्स होते हैं और जैसे ही यूजर वर्चुअल एनवायरनमेंट में जाता है, ऑडियो बदल जाता है। इससे विसर्जन की भावना बढ़ती है। में Virtual Reality का उपयोग अलग-अलग क्षेत्रों में किया जाता है, जैसे कि सैन्य क्षेत्र, चिकित्सा क्षेत्र, मोटर वाहन क्षेत्र, education और ट्रेनिंग, अंतरिक्ष, खेलकूद और मनोरंजन आदि जैसे क्षेत्रों में इसका उपयोग किया जाता है। तो ये थी जानकारी Virtual Reality के बारे में। अगर कोई फैक्ट मिस हो गई हो तो हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो कर ले। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।